नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Gyandeep hindi चैनल पर। तो बीसी सखी महिलाओं की मांगों को लेकर सरकार का फैसला क्या आ रहा है, क्या नया अपडेट आ रहा है, जिस तरह से बीसी सखी महिलाएं लगातार अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ावा दे रही हैं और लोगों को अपनी सेवाएं मुहैया करा रही हैं। तो महिलाएं जहां उन्हें उनका कार्य सौंपा गया है और कार्य सौंपने के साथ ही उन्हें उनके उनको कमीशन बेस पर रखा गया है। छः महीने बाद उन्हें कमीशन दिया जा रहा है, लेकिन उनका कमीशन इतना कुछ नहीं बन पा रहा है जिससे कि वह अपनी घर की रोजी रोटी चला सके। छः माह तक तो सिर्फ उन्हें चार हज़ार रुपये ही दिया जा रहा है, उसके बाद उन्हें कमीशन दिया जा रहा है। तो इन बीसी सखी महिलाओं ने कुछ मांग पत्र में यहाँ पर अपनी समस्याओं को उजागर करते हुए उन मांगों को पूरा करने के लिए सरकार से तीन महीने का वक्त मांगा था, लेकिन अब वह वक्त चला गया है क्योंकि तीन महीने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन सरकार की तरफ से अभी भी कोई भी ऐसा अपडेट नहीं आया है जिससे कि महिलाएं आप यह कह सके कि हम अपने काम को लेकर सशक्त हैं, अपने काम को लेकर एक दृढ़ संकल्प हैं। कुछ महिलाएं अच्छा कार्य कर रही हैं, उन महिलाओं को सरकार की तरफ से उत्कृष्ट कार्य करने वाली महिलाओं को मान और सम्मान देकर मंच पर बुलाया जा रहा है। लेकिन कई सारी महिलाएं हैं जो अपने कमीशन भी इतना नहीं बन पा रहा है जितना कि वह खर्च कर ले रही हैं। आने जाने का खर्च हो या मोबाइल का खर्च हो तो उनका इतना खर्च नहीं बन पा रहा है, कमीशन इतना नहीं बन पा रहा है। क्या सरकार उनकी यह मांगें पूरा करेगी? सरकार अब तीन महीने का वक्त भी पूरा हो चुका है और जो बीसी सखी महिलाओं की मांगें थीं उसमें उजागर करते हुए उन्होंने अपने पेमेंट्स को बढ़ाना और अपने पेमेंट्स को परमानेंट करने की जो मांगें मांगी गई थी सरकार की तरफ से, वह अभी तक सरकार ने उनकी मांगों को पूरा नहीं किया है। तो आज की इस वीडियो में हम उन महिलाओं के समक्ष जो भी चुनौतियां आ रही हैं उसको उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि अधिक से अधिक महिलाओं के समक्ष यह आवाज़ जा सके और सरकार के समक्ष यह आवाज़ जा सके कि वह महिलाओं का जो मान और सम्मान है और जो उनके समस्याएं हैं, मांगे हैं, उसको सरकार जल्द ही पूरा कर सके। तो उन मांगों के बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। कुछ महिलाएं ऐसी हैं जो उत्कृष्ट कार्य कर रही हैं, लेकिन कई महिलाएं अपने घर की रोजी रोटी कमाने में भी बहुत वक्त ले रही हैं। तो ऐसे में उन महिलाओं के साथ अन्याय क्यों किया जा रहा है जो महिलाएं लगातार परिश्रम कर रही हैं और लगातार कार्य क्षेत्र पर अपना कार्य को बढ़ावा दे रही हैं। ना तो महिलाओं से न, मनरेगा का पैसा यहाँ पर निकालवा जा रहा है और यहाँ तक कि कोटेदारों को भी इसका लाभ देकर उन्हें सीएससी आईडी देकर जो बीसी सखी महिलाएं हैं उन सभी महिलाओं के साथ एक बार फिर अन्याय किया गया है। तो आज उन महिलाओं की जो समस्याएं हैं उसको हम एक बार फिर यहाँ पर सरकार के समक्ष उजागर करना चाहते हैं। बी बीसी सखी अट्ठावन हज़ार महिलाएं आज कार्य क्षेत्र पर कार्य कर रही हैं। वहीं बात करें पार्टनर बैंकों की दूरी जो सभी बीसी सखी सेंटरों से काफ़ी दूर हैं, पैसा ले लेने जाने और उनका रिस्क इतना बड़ा है, रिस्क की समय और पैसे की बर्बादी, इसे दूर करते हुए हम bc sakhi को हमें हमारे केंद्र पर ही पैसा उपलब्ध कराया जाए। पहली शर्त के तौर पर bc sakhi महिलाओं की यह शर्त थी। दूसरी शर्त की बात करें तो हम हम लोगों का मानदेय छः माह पूरे होने के बाद भी निरंतर किया जाए। तो वहीं जो दूसरी मांग थी उनकी जो छः माह तक वेतन निरंतर करने की, वह भी इसे पूरा किया जाए और वहीं 25 प्रतिशत जो उनका कमीशन है वह ना काटा जाए। और तीसरी मांग के तौर पर उनकी जो तीसरी मांग थी उन लोगों का पिछहत्तर हज़ार जो रुपया ऋण था उसे माफ़ किया जाए। पार्टनर बैंकों के साथ जो दिया गया डिवाइस था उसे पूरा करने के लिए जो सही तरीके से काम नहीं कर रहा था उसको भी पूरा किया जाए। तो सरकार की तरफ से जो यह मांगें थी वह अभी तक पूरा नहीं की गई है। तो सरकार के समक्ष जो bc sakhi महिलाएं हैं उनका निरंतर यही मांग किया जा रहा है कि यह इनकी मांगों को पूरा किया जाए। तो आपकी इस पर क्या राय है, आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं। तो मिलते हैं आप सभी को इसी तरह की नई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.